Good morning dear student आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे business and trade during Gupta period. दो तरह का Trade होता था, एक था इंटरनल Trade, दूसरा था एक्सटर्नल या फॉरेन Trade. इंटरनल मतलब जो अपने देश के अंदर होता था और एक्सटर्नल मतलब फॉरेन कंट्रीज के साथ में होता था। तो फर्स्ट हम डिस्कस करेंगे इंटरनल Trade के बारे में। Internal trade and commerce were at the vertex Gupta period. Gupta period के टाइम पर इंटरनल Trade और commerce जो था वो अपने पीक पर था। वर्टेक्स का मतलब होता है पीक, हाईएस्ट जिसको कहा जाता है। Internal trade and commerce was carried out through road and rivers. किसके थ्रू होता था इंटरनल Trade? रोड और रिवर्स के through. Long term political stability and the peaceful situation. A circulation of gold coins in the practice generated by the rulers of Gupta domains were the favorable circumstances for the development of the trade and commerce. Gupta period के टाइम पर जो इंटरनल Trade और commerce जो इतना पीक पर था, उसके पीछे रीजन था कि उस टाइम पॉलिटिकल जो कंडीशन जो थी वो स्टेब, स्टेबल थी, मतलब किसी तरह के उठापटक नहीं थे जिसको हम कह सकते हैं, या कोई डिस्टर्बेंस नहीं था। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होने के कारण, पीसफुल सिचुएशन होने के कारण गोल्ड कॉइन सर्कुलेट हो रहे थे, जिसकी वजह से बिजनेस करना या जो Trade करना जो था वो इजी था। इस वजह से ऐसी सर्कमटेंसेस, फेवरेबल सर्कमटेंसेस, परिस्थितियाँ जो थी वह Trade और commerce के बिल्कुल फेवरेबल थी। इस वजह से गुप्त पीरियड के टाइम पर इंटरनल Trade और commerce जो था वो अपने पीक पर था, उसमें इतना ज़्यादा डेवलपमेंट हो पाया। In the inventory of the articles in daily use, all the materials were included for the vending and the trade in the markets of the then cities and towns. Luxury items of luxury were in the list of articles brought from distant places. जो डेली यूजेस की चीज़ें जो थी वो लोकल मार्केट में अवेलेबल हो जाती थी, और जो लग्जरी आइटम जो थे उसको बाहर से इंपोर्ट किया जाता था। ब्रॉट फ्रॉम डिस्टेंस प्लेसेस, बाहर से मीन्स दूर दराज से। नेक्स्ट लाइन को टिक लगाना है। समरथ या Samrath was the traveling trader who enjoyed a very important role in the determination of lifestyle. जो ट्रेवलर की जो लाइफ स्टाइल जो थी उसको डिटरमाइन करने के लिए एक पोस्ट होती थी समरथ या समरथ। तो समरथ किसी व्यक्ति का नाम नहीं था, वो एक ट्रैवलिंग ट्रेडर था। तो इस ट्रैवलिंग ट्रेडर को समरथ कहा जाता था। किस टाइम पर था? समरथ गुप्त टाइम पर एक ट्रैवलिंग ट्रेडर था, जो जिससे हमें जो ट्रेडर जो थे उनकी लाइफ स्टाइल के बारे में पता चलता है। Rules and regulation pertaining to the seller and buyers, right and duties have been discussed in the Smritis of Narad and Brihaspati. Sellers और बायर्स के लिए जो रूल्स रेगुलेशन और उनके जो राइट्स और ड्यूटीज जो थे उसको स्मृतिज में मेंशन किया गया है, जिसे नारद स्मृतिज और बृहस्पति स्मृतिज जो हैं, जिससे हमें सेलर्स और बायर के लिए रूल्स रेगुलेशन और साथ ही उनके राइट्स और ड्यूटी की इंफॉर्मेशन मिलती है।
Journeys in Gupta period were safe. Gupta period के टाइम पर ट्रैवलिंग करना जो था वह सेफ था। फादर की जगह ये फायान है, क्या पढ़ना है इसको? फादर की जगह Fahien. Fahien the Chinese traveller did not feel any type of insecurity while travelling India. Fahien जो कि एक चाइनीज ट्रेवलर था, गुप्त पीरियड के टाइम पर आया था। गुप्त पीरियड में भी किस रूलर के टाइम पर आया था? अभी हमने पहले कहा है कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य सेकंड, चंद्रगुप्त सेकंड या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य सेकंड के टाइम पर फायान जो कि एक चाइनीज ट्रेवलर था, उसने इंडिया की विजिट की थी। उसे किसी भी तरह की इनसिक्योरिटी फील उस समय इंडिया में नहीं हुई। उज्जैन जो कि एमपी में है, भड़ोच जिसको अभी भरूच कहा जाता है, एक सी पोर्ट है, भरूच कहाँ पर है? गुजरात में। प्रतिष्ठान जिसको पैठन कहा जाता है, विदिशा ये भी महाराष्ट्र में है, प्रयाग सॉरी विदिशा जो है वो एमपी में है, प्रयाग उत्तर प्रदेश में, Pataliputra, Tamralipti, Mathura, Ahichchhatra, Kaushambi were very important trade centres during Gupta period. तो उज्जैन था, भरूच था, प्रतिष्ठान था, विदिशा, प्रयाग, पाटलिपुत्र और ताम्रलिपि, मथुरा, अहिछत्रपुर, कौशाम्बी, ये जो थे वो गुप्त पीरियड के टाइम पर एक तरह से बिजनेस का सेंटर था, ट्रेड सेंटर थे। Out of them Ujjain was the most important trade centre because traders from every region of country visited it for their trade and commerce activities. इन सब में उज्जैन जो था वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल था उसका, क्योंकि उज्जैन जैसा कि एमपी बिल्कुल सेंटर में पड़ता है, तो उज्जैन, अ, इंडिया में लगभग सारे ट्रैवलर जो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने के लिए या बिजनेस करने के लिए, ट्रेड करने के लिए जाते थे, वो कहीं ना कहीं उज्जैन होकर ही जाते थे। तो उज्जैन जो था वो एक तरह से एक सेंट्रलाइज सेंटर था। पेशावर, मथुरा, उज्जैन, पाटन या पैठन, ये वही पैठन है जिसको प्रतिष्ठान कहा जाता है। तो पेशावर पाकिस्तान में है, Mathura, Ujjain, Paithan were main business and industrial centres. Internal trade जो है वो अब खत्म होता है। अब नेक्स्ट हमारा foreign trade. There were permanent trade relation with the several foreign countries through sea port. और गुप्त पीरियड के टाइम की बात करें तो बहुत सारी ऐसी फॉरेन कंट्रीज जो थी जिसके साथ में हमारा परमानेंट ट्रेड रिलेशन था, और ये ट्रेड रिलेशन किससे होता था? वाया सी पोर्ट। जैसे इंटरनल ट्रेड जो थे वो हमने रोड्स और रिवर्स के थ्रू करते थे, उसी तरह से जो फॉरेन कंट्रीज के साथ में, अ, जो ट्रेड जो होता था उसमें से मोस्ट ऑफ जो था, मोस्ट ऑफ कंट्रीज के साथ में हमारा सी पोर्ट से होता था। सी पोर्ट दो तरह के थे, दो तरह के मीन्स वेस्टर्न कोस्ट के सी पोर्ट और ईस्टर्न कोस्ट के सी पोर्ट, जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे। Like China, Sri Lanka, Persia, Arab, Ethiopia, Byzantine Roman Empire जिसको बेनेटाइन कहा जाता था, and the island in the Indian Ocean were accountable for the foreign trade. Means foreign trade कहाँ कहाँ से होता था? चाइना से, श्रीलंका से, पर्शिया, पर्शिया मीन्स ईरान जिसको कहा जाता है, अरब, इथोपिया, इथोपिया अफ्रीका में आता है, बेनेटाइन यानी कि रोमन एम्पायर यानी कि European, and the island in Indian Ocean were accountable to foreign trade. इन सारी जगहों से फॉरेन Trade होता था। There was a considerable growth in the foreign trade activities with China, Chinese silk prominently known as the China silk. ठीक लगाना है, चीना शुक मतलब जो चाइनीज, चाइनीज सिल्क जो होता था इसको चीना शुक कहा जाता है। Had a craving in Indian markets. The trade resulting fall of Roman Empire again got momentum after rise of Byzantine Empire. Roman Empire के डिक्लाइन के बाद में एक बार फिर से भाई रोमन एम्पायर जब चल रहा था, रोमन एम्पायर मीन्स जो यूरोप के अंदर, जो रोम के अंदर जो या रोम के आसपास के जो रूलर जो थे वो रूल करते थे, तो एक बार मोमेंटम मिल चुका था। Silk and the spices were the main articles important from the Byzantine. Silk और स्पाइसेस जो थे वो बाइजेंटाइन एम्पायर से इंपोर्ट किए जाते थे। भृगुकच्छ जिसको भरूच कहा जाता है, एक सी पोर्ट था, गुजरात के अंदर है अभी। Bhrigukachchh was very important sea port on the western coast of the Cambay, Bay of Cambay जिसको कहा जाता है, कैम्बे की खाड़ी गुजरात के अंदर है Bharuch. Sopara and the Kalyan were also sea ports. On the eastern shore there were sea port of the Ghantasala. अभी हमने पहले जितने भी डिस्कस किए वो सब वेस्टर्न कोस्ट थे, अभी हम डिस्कस करेंगे ईस्टर्न कोस्ट के सी पोर्ट। तो on the eastern shore of, uh, there was a sea port of the Ghantasala, Kadura on the basin of river Ganga. Port of the Tamralipti was situated. Tamralipti sea port was the biggest port for the voyage trades. Uh, जो वॉयज ट्रेड्स जो होते थे उनके लिए ताम्रलिप्ति जो सी पोर्ट जो था वो सबसे बड़ा था। Ships from, uh, China, Indonesia, Sri Lanka used to come to this port. Indonesia, China और श्रीलंका से शिप्स वहां पर आते थे। Description about the prosperous traders voyage have been express in the Raghuvansh and the Raghuvansh किसने लिखा है? महाकवि कालिदास ने। रघुवंश एंड the Dashakumar चरित, दशकुमार चरित जो है वो दंडी ने लिखा है। I can, it can not be denied that Gupta Empire was the center of Asian trade and was famous for its naval strength. इस बात को हम नेगलेक्ट नहीं कर सकते हैं कि गुप्त पीरियड जो था वह उस ज़माने में, उस टाइम पर एशियन Trade का सेंटर था और उसकी जो नेवल स्ट्रेंथ जो थी वह बहुत फेमस थी।
Silk from China, ivory from Ethiopia, टिक लगाना इसको आपको। चाइना से सिल्क मंगाते थे, आइवरी, आइवरी इथोपिया से मंगवाते थे। हॉर्सेस फ्रॉम ईरान, हॉर्सेस जो गुड क्वालिटी के जो हॉर्सेस जो थे उसको ईरान से इंपोर्ट किया जाता था। अरब और बैक्टीरिया, ईरानियन हॉर्स, अरब हॉर्स और जो बैक्टीरिया, बैक्टीरिया मीन्स जो रशिया और उसके आसपास का जो रीजन जो था वहाँ से, और being imported in Bharat. There were good trade activities from South East Asia, China and in the West trades was the beginning uh, being conducted through the seaports of the Tamralipti and the Bharuch. Spices, pearls, cloth, ivory, indigo were exported and the metals. कौन कौन सी चीज़ों को यहाँ से एक्सपोर्ट किया जाता था? तो spices, pearls, cloth, ivory, indigo जिसको नील कहा जाता है, एंड द मेटल्स। चीना शंकु पहले भी आ चुका है, चिनान शंकु जो चाइनीज सिल्क जो था उसको चिनान शंकु कहा जाता था। And horses were being imported, इन सारी चीज़ों को इंपोर्ट किया। ताम्रलिप्ति और भड़ूच दो सी-, फेमस सी पोर्ट थे। अब दोनों में क्या डिफरेंस है समझ लेना। भड़ूच जो था यानी कि भृगुकच्छ जो था वह वेस्टर्न कोस्ट का सी पोर्ट था, और जो ताम्रलिप्ति जो था वह ईस्टर्न कोस्ट का सी पोर्ट था। भड़ूच जो है वो गुजरात में है और ताम्रलिप्ति जो है वो बे ऑफ बंगाल में है। ब-, बे ऑफ बंगाल में मीन्स कलकत्ता के आसपास ये उस ज़माने में था, अभी तो ये रुंड हो चुका है। तो ये ताम्रलिप्ति जो था वो बे ऑफ बंगाल में था, सिचुएटेड था, और भरूच जो था वो गुजरात में था।